कभी कभी हमारा अपने आप गर्भपात हो जाता है। कभी हमें अनचाहे pregnancy होती है तो हमें वो गर्भ नहीं चाहिए होता है, हम डॉक्टर के पास जाते हैं और गर्भपात करने के लिए कहते हैं, तो डॉक्टर हमें दो ऑप्शंस देते हैं। मैं doctor Supriya Puranik, test tube baby consultant and practicing obstetric and gynaecology more than twenty years. कभी कभी हमारा अपने आप गर्भपात हो जाता है। कभी हमें अनचाहे pregnancy होती है तो हमें वो गर्भ नहीं चाहिए होता है, हम डॉक्टर के पास जाते हैं और गर्भपात करने के लिए कहते हैं, तो डॉक्टर हमें दो ऑप्शंस देते हैं, एक दवाइयोंसे गर्भपात और दूसरा गर्भपात रहता है सर्जिकल, यानी कि आपको भर्ती करके एनेस्थीसिया देके आपका यूट्रस क्लीन करते हैं और वो गर्भपात हो जाती है। लेकिन हमारे मन में प्रश्न होता है कि ये गर्भपात हुआ है वो पूरी तरह से हुआ है या नहीं। ये संदेह हमारे मन में रहता है जब हमारा गर्भपात नेचुरली होता है, अपने आप होता है। और दूसरी बात है, जब हम दवाइयों से गर्भपात करते हैं तो भी हमारे मन में संदेह रहता है कि हमारा गर्भपात हो चुका है या नहीं, यानी कि पूरी तरह है हमारा गर्भ बाहर आया है या नहीं। तो आज इस वीडियो में हम जानने वाले हैं हमारा गर्भपात पूरी तरह से हुआ है या नहीं, ये जानने के क्या तरीके हैं। जब अपना गर्भपात आधा अधूरा होता है तो पहला संकेत होता है ब्लीडिंग। जब गर्भपात पूरा होता है तो गर्भपात के दौरान हमें ब्लीडिंग होता है, हमें पेन होता है और एक बड़ा सा क्लॉट और fleshy मांस बाहर आ जाता है। जब गर्भपात पूरा हो जाता है तो हमारा दर्द भी कम हो जाता है और रक्तस्राव भी कम हो जाता है और ये रक्तस्राव दो से तीन दिन में पूरी तरह से बंद हो जाता है और हल्का सा स्पॉटिंग हमें दो चार दिन के लिए महसूस होता है। लेकिन गर्भपात के बाद जब अपना ब्लीडिंग लगातार जाता रहता है तो हमें लगता है कि ये एक अच्छी बात है, मेरी बॉडी क्लीन हो रही है और इसीलिए हम इसको इग्नोर करते हैं। लेकिन ये इग्नोर करने में बहुत बड़े प्रॉब्लम हो सकते हैं। हमारा खून चले जाने से हमारे हीमोग्लोबिन की मात्रा एकदम कम होती है और हम एनीमिया का शिकार बन जाते हैं। इसीलिए हमें ये जानना जरूरी है कि गर्भपात पूरा होने के क्या-क्या संकेत हो सकते हैं। गर्भपात पूरा होने के बाद ब्लीडिंग रुक जाना चाहिए दो से तीन दिन में और आने वाला पीरियड जैसे अपना रिदम रहता है एक महीना डेढ़ महीना, उसके बाद हमेशा की तरह से हो जाना चाहिए। गर्भपात के बाद गर्भपात के बाद जो आने वाला पीरियड रहता है, जो नेक्स्ट पीरियड रहता है, नेक्स्ट महीना थोड़ा सा ज़्यादा हेवी होने के चांसेस रहते हैं। लेकिन दो पीरियड के बीच में स्पॉटिंग, थोड़ा रक्तस्राव या पेट में दर्द नहीं होना चाहिए। जब हमें अनचाही pregnancy रहती है तो डॉक्टर आपको गर्भपात करने की दो ऑप्शंस बताते हैं। जब आपकी प्रेगनेंसी अर्ली pregnancy रहेगी, सात या आठ हफ्तों तक, सात हफ्तों तक ही रहेगी, तो डॉक्टर आपको दवाइयों से गर्भपात करने की सलाह दे सकते हैं। लेकिन जब आपकी प्रेगनेंसी थोड़ी बड़ी रहेगी, यानी कि एट वीक्स के ऊपर रहेगी, तो डॉक्टर आपको क्लीनिंग करने के लिए यानी कि डी एन ई करने की सलाह देंगे। जब हम दवाइयों से अबॉर्शन करते हैं तो नब्बे प्रतिशत अबॉर्शन कंप्लीट हो सकता है और दस प्रतिशत आधा अधूरा होने के चांसेस रहते हैं, यानी कि ब्लीडिंग हो जाता है लेकिन थोड़ा सा आवल का पार्ट या बच्चे के पार्ट्स अंदर फंस जाते हैं और वो बाहर नहीं आते। जब ऐसे आधा अधूरा अबॉर्शन होता है तो हमारा ब्लीडिंग कंप्लीटली रुकता नहीं है, थोड़ा थोड़ा ब्लीडिंग चलते ही रहता है या दो दिन रुक के वापस तीसरे दिन से ब्लीडिंग होना शुरू हो जाता है। और कभी ज़्यादा पार्ट अंदर फंसा रहेगा तो हमें पेट में दर्द भी होता है, बार बार रुक के क्रैम्पिंग होती है, कॉन्ट्रैक्शंस आना शुरू हो जाता है। तो ये संकेत रहता है हमारा अबॉर्शन इनकम्प्लीट हुआ है। और जब आधा अधूरा अबॉर्शन होता है तो आपको इन्फेक्शन होने की संभावना रहती है, क्योंकि आधे अधूरे अबॉर्शंस में अंदर प्रोडक्ट्स ऑफ कंसेप्शन यानी कि छोटे छोटे पार्ट्स रहते हैं और ये पार्ट को इन्फेक्शन हो जाता है। और कभी कभी जो हमारा होने वाला डिस्चार्ज रहता है, योनि मार्ग से स्राव जो आता है, उनको थोड़ी सी बदबू आना शुरू हो जाता है, हमें पेट में दर्द होता है, हमें थोड़ा बुखार रहना शुरू हो जाता है। ये यही संकेत है कि हमारा अबॉर्शन अभी वो सेप्टिक अबॉर्शन में जा चुका है। तो अबॉर्शन कंप्लीट हुआ है या नहीं ये देखने के लिए जैसे मैंने बताया जो सिम्टम्स रहते हैं यानी कि लक्षणें रहती है, लगातार ब्लीडिंग होना, पेट में दर्द होना, उसके साथ ही वो कंफर्म करने के लिए हमें सोनोग्राफी करना ज़रूरी होता है। सोनोग्राफी में हमें पता चलता है कि ये अबॉर्शन पूरी तरह से हुआ है या नहीं। और जब दवाइयों से हम करते हैं और आधा अधूरा अबॉर्शन हो जाता है और सोनोग्राफी में दिखाई देता है कि अपना अबॉर्शन पूरा नहीं हुआ, तो डॉक्टर आपको गर्भाशय की सफाई करने के लिए बोलेंगे, जिसको हम चेक क्यूरेटाज कहते हैं। आपको आधे दिन के लिए हॉस्पिटल में भर्ती होना पड़ता है, आपको एनेस्थीसिया दिया जाता है और आपका यूट्रस क्लीन किया जाता है।
कभी हमारी प्रेगनेंसी बड़ी रहती है और हमारा सर्जिकल अबॉर्शन हुआ रहता है, तो सर्जिकल अबॉर्शन में आधा अधूरा अबॉर्शन होने के चांसेस बहुत कम होते हैं। लेकिन कभी ऐसे भी हो जाता है, डॉक्टर जब आपका क्यूरेटिंग करवाते हैं यानी कि सफाई करवाते हैं, वो हल्के हाथ से करते हैं और थोड़ा बेबी के पोर्शंस वहाँ बचने के चांसेस रहते हैं। इसीलिए सर्जिकल अबॉर्शन के बाद भी लगातार ब्लीडिंग होता रहा, आपको दर्द होता रहा, तो हमें इग्नोर नहीं करना है। ऐसे नहीं समझना है कि मेरा अबॉर्शन हो चुका है तो अभी कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। आपको डॉक्टर के पास जाना है, आपकी सोनोग्राफी दोहरानी है और बचे हुए प्रोडक्ट्स को वापस निकालना पड़ता है। लेकिन अपना अबॉर्शन कंप्लीट हुआ है या नहीं हुआ है ये जानने के लिए यूरिन प्रेगनेंसी टेस्ट करना ये सही नहीं है, क्योंकि अबॉर्शन पूरा होने के बाद भी कई दिन तक हमारी यूरिन प्रेगनेंसी टेस्ट पॉजिटिव आ सकती है। तो ये मेथड पे आपको बिल्कुल भरोसा नहीं करना है। तो आज इस वीडियो में हमने जान लिया अपना अबॉर्शन, चाहे वो अपने आप हुआ हो या हमें अनचाही प्रेगनेंसी थी, हमने डॉक्टर के पास किया हो, वो पूरा हुआ है या नहीं ये जानने के लिए क्या तरीके हो सकते हैं, क्या लक्षणें हो सकती हैं। इसके बारे में आपके कोई प्रश्न रहेंगे तो हमें ज़रूर लिखिए और हमारी ये pregnancy, gynaec, infertility, I V F related video ज़रूर देखते रहिए। धन्यवाद।